गुड इवनिंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? Welcome to my new blog. तो देखिए, शाम हो गई है और अब मैं जा रही हूँ नीचे। तो मैंने सोचा क्यों ना शाम से ही ये ब्लॉग शुरू करूँ। आज हम लोग कुछ special बनाने वाले हैं। प्लानिंग कुछ ऐसा ही है। तो देखते हैं, वो भी अपने घर नहीं बताऊँगी आपको बाद में। तो चलिए, बने रहिए मैं इस ब्लॉग में और कैसा लगा मेरा कल का है सबने जो वीडियो कल डाला था शॉपिंग का, आप लोगों ने देखा, कमेंट्स किया। बहुत लोगों ने देखा, बहुत लोगों ने कमेंट्स किया है, बहुत लोगों ने नहीं किया है। तो अब कमेंट्स करके जिन्होंने नहीं किया वो भी बताइए कमेंट्स करके कि कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो। बहुत लोगों को पसंद आया तो मुझे अच्छा लगा। जो लोगों ने, जिनको पसंद आया, जिन्होंने कमेंट्स करके मुझे बताया कि हाँ मेरा शॉपिंग हॉल वीडियो क्या ऐसा था आ, सारे जो भी शॉपिंग थे सब बहुत अच्छे थे। तो जिन्होंने नहीं किया है और वीडियो को देखा है, नहीं किया है, तो वो भी कमेंट्स करके बताइए मुझे कि कैसा लगा है। और जिन्होंने नहीं देखा है वो भी देखिए, क्यों कमेंट्स करके बताइए कि कैसा लगा सब। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा ज़रूर। तो चलिए शाम हो गई है और मैं चलती हूँ नीचे और फिर जाकर फिर मैं दिखाऊंगी आप लोगों कि आखिर हम लोग क्या special बनाने वाले हैं, जिसको मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए चलते हैं नीचे और फिर दिखाती हूँ मैं आपको कुछ special.
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हम लोग नीचे आ चुके हैं और ये देखिए हमारे कॉलोनी में है खजूर का पेड़। तो आज सबका प्लानिंग हुआ कि खजूर तोड़ा जाए। तो ये देखिए खजूर का पेड़ है, बहुत सारे पेड़ हैं खजूर के, कोई छोटे कोई बड़े, बड़ा का तो नहीं तोड़ पा रहे पा सकते, तो हम लोगों ने छोटे वाले पेड़ का तोड़ा है। और ये देखिए ये दूर जो है वो बहुत बड़ा पेड़ है, देखिए कितने लाल लाल बहुत सारे खजूर हैं, कुछ पके हैं कुछ अभी कच्चे हैं, मतलब थोड़े थोड़े एक दो दिन में पक जाएंगे। तो वही हम लोग तोड़ने का प्लानिंग कर रहे थे और टूट भी गया। और सबने हम लोगों ने देखिए यहाँ तोड़ कर हम सब एक मतलब इसे चुन रहे हैं। एक्चुअली कुछ कुछ बहुत ख़राब भी हैं, हमने कपड़ा लगाकर इसे तोड़ा, नीचे नहीं गिरने दिया। तो इसे चुन चुन कर हमें लेना पड़ा। बहुत सारी चींटियाँ थी, बहुत सारे ख़राब थे, गले हुए थे। तो सब लोगों ने अपने अपने मतलब अपने तरीके से चुन चुन कर सब अपने अपने को मतलब अपने लिए ले लिया।
ये देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं समोसा। तो उसके लिए हमने आलू को बॉईल कर लिया है और कढ़ाई में तेल गरम भी हो चुका है। तो इसमें हमने जीरा डाल दिया और खड़ा धनिया, उसके बाद मिर्ची, अदरक
और फिर हमने उसमें प्याज डाल दिया। प्याज डालने के बाद उसको फ्राई कर दिया। प्याज को गलने के लिए इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद थोड़ी सी इसमें हल्दी और लाल मिर्च पाउडर, उसको फिर हम थोड़ा देर के लिए फ्राई करेंगे। जब ये थोड़ा सा भुन भुन जाएगा तो इसमें हमने जो आलू बॉईल किया था उसको डाल देंगे, खड़ा आलू ही वैसे ही छीलकर, तो वो अपने आप ही उसको चलाते चलाते वो मैसी हो जाएगा। तो ये देखिए आलू भुन चुका है, उसमें फिर हमने ऊपर से सौंफ और अजवाइन और डाल दिया है और फिर उसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला
हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और फिर इसके बाद मिक्स कर देंगे। तो देखिए इधर हमारा आलू फ्राई हो चुका है और हम लोग अगले तरफ़ जाते हैं मैदे की तरफ़, आटे की तरफ़। ये देखिए हमने मैदा ले लिया है। मैदा में मैंने थोड़ा सा नमक और अजवाइन मंगरेला मिला दिया है और उसे हमने अच्छे से मिलाकर फिर उसे ऑयल डाला है। ऑयल मोइन करने के लिए ऑयल डाला है। तो देखिए मोइन कर चुके हैं हम। हम सबने मिलकर ये समोसा और चाट बनाया है। मैं और हमारी भाभी ने जो बगल में है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो देखिए आटा मोइन हो चुका है तो उसे अब हम सानने की तैयारी करेंगे। तो ये देखिए पानी डालकर उसे हम उसका आटा को सान लेंगे। आटे की तरह जैसे आटा सानते हैं वैसे ही। देखिए आटा सन गया है, उसको हम लोगों ने बना दिया है उसकी लोई। तो अब उसके बाद हम
चलिए समोसा बनाते हैं। तो एक लोई ले लिया है और उसको अंडाकार आकार में बेलते हुए बहुत पतला करेंगे। तो उसको पतला करके दो भाग करके उसको बीच के उसको अंडाकार पतला बेलते हुए अंडाकार में बेलेंगे और बेलते हुए उसको दो भाग करेंगे। उसके बाद दोनों किनारों को जो नीचे का चौड़ा वाला भाग है उसमें पानी लगाकर दोनों किनारों को ऐसे त्रिकोण बना लेंगे और फिर ऊपर भी थोड़ा पानी लगा देंगे और फिर आलू भर के उसको फिर जो बड़ा वाला साइज़ है उसको उस तरफ़ से मिलाकर दोनों को सटा देंगे पानी लगाकर। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा समोसा बन गया। देखिए हमने सारे समोसे बना लिए इसी तरह से और बहुत अच्छे बने थे, अच्छे आकार के बने थे। तो देखिए तो
अब हम चलते हैं समोसों को तलने। तो देखिए हम समोसे फ्राई कर रहे हैं और फ्राई करने के बाद भी बहुत अच्छे लग रहे थे। तो चलिए दोस्तों समोसों के साथ हमने छोले भी बनाए हैं। तो ये देखिए इधर हमारे समोसे भी तल चुके हैं। तो हमने
तो देसी चना के हमने छोले भी बनाए हैं चाट के साथ समोसे के साथ। तो हम इसका चाट बनाकर खाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हैं हमारे छोले, चना के और समोसे, और उसे मैंने चाट के रूप में बना
समोसों को तोड़कर उसके ऊपर हमने ये छोले डाल दिए और छोले डालने के बाद थोड़ा सा नमक
और फिर उसके ऊपर से प्याज और थोड़ा सा दही डाल दिया। कोई प्लानिंग नहीं था चाट का, इसलिए मिक्सचर भी नहीं था, ऐसे ही बस हम लोग बना कर खाएँ। बहुत यमी, बहुत टेस्टी लग रहा था। तो अगर आप लोग को।
मेरे ये समोसे और चाट की recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, इस तरह से बना कर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो का यही एंड करती हूँ। तब तक के लिए bye, good night, take care.